की घोषणा हो चुकी है। झारखंड में इस वक्त जो है इस बार दो चरणों में चुनाव होना है। पहला चरण तेरह नवंबर को है, दूसरा चरण बीस नवंबर को होना है। बता दें कि पहले चरण की अधिसूचना जारी हो चुकी है। फिलहाल हमारे साथ बातचीत करने के लिए रांची जिला के निर्वाचन पदाधिकारी सह रांची के डीसी वरुण रंजन सर है। हम इनसे समझने की कोशिश कर, करते हैं कि पहले चरण की जो अधिसूचना जारी की गई इसके किस तरह का तैयारी है। सर, अधिसूचना जारी कर दी गई है, प्रशासनिक तैयारी किस तरह रूप में की गई है?
देखिए, बेसिकली आज से हमारा जो फ़ेज़ वन है उसका नोटिफिकेशन आज किया गया है। मतलब आज से जो नामांकन प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो नामांकन करने के लिए हमारे जो पांच विधानसभा क्षेत्र हैं वो फ़ेज़ वन में हैं और बाकी जो दो विधानसभा क्षेत्र हैं वो फ़ेज़ टू में हैं। तो जो पांच विधानसभा क्षेत्र हमारे फ़ेज़ वन में हैं वहाँ पे आज नॉमिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। पांचों निर्वाची पदाधिकारी जो हैं उनके कार्यालय कक्ष में नॉमिनेशन की प्रक्रिया की जाएगी, जिसका हम लोगों ने डिटेल प्रेस ब्रीफिंग में दिया था। ग्यारह बजे से लेकर के तीन बजे तक का समय होता है नॉमिनेशन फाइल करने का। लास्ट डेट जो नॉमिनेशन का है वो ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर है और ट्वेंटी को जो है स्क्रूटनी की जाएगी और लास्ट डेट ऑफ विड्रॉल जो है वो थर्टी अक्टूबर है।
सर, ये देखिए, पिछले बार अब देखिए बूथों में लोकसभा चुनाव में जो है जो बुजुर्ग वोटर हैं उसको कई सुविधाएं दी गई थी। इस वक्त जो है मतदान तक पहुंचने के लिए किस तरह सुविधाएं दी जा रही है?
देखिए, बेसिकली जो भी ई सी आई के गाइडलाइंस हैं वृद्ध वोटर्स के लिए, पी डब्ल्यू डी वोटर्स के लिए, वो सभी चीज़ें हम लोग कर रहे हैं। सबसे पहले तो होम वोटिंग का होता है, जो 85 प्लस के हमारे वोटर्स होते हैं और पी डब्ल्यू डी वोटर्स होते हैं उनके लिए वो ऑप्ट कर सकते हैं कि वो घर से वोटिंग करें। तो उन लोगों को हम लोग जो है सो फॉर्म उनको दे रहे हैं, वो फॉर्म भर करके हम लोग को देंगे कि जो जो जिनका कंसेंट होगा फिर उनके घर पे जा कर के वोटिंग कराई जाएगी और बाकी लोग आकर के जो है मतदान केंद्र में वोटिंग करेंगे। साथ ही साथ मतदान केंद्र पे जो ए एम एफ की फैसिलिटी दी जाती है, रैंप्स हो गया, शौचालय हो गया, साथ ही साथ क्यू मैनेजमेंट को लेकर के भी कई चीज़ें हम लोग कर रहे हैं, वॉलंटियर्स हो गए, व्हील चेयर्स हो गए, तो उन सभी चीज़ों की जो फैसिलिटीज़ है वो हम लोग अपने मतदान केंद्रों पे भी देंगे।
सर, अब देखिए बुंडू या फिर तमाड़ ऐसे ऐसे जो विधानसभा क्षेत्र हैं उसमें सेंसिटिव एरिया माना जाता है, किस तरह का जो है वहाँ पे सुरक्षा की व्यवस्था की जाएगी सर?
देखिए, मोस्टली तो वहाँ पर जो हमारे L W E affected areas जो होते हैं वहाँ पर पहले तो हम लोग जो है सो ये प्रस्तावित कर रहे हैं कि जो मतदान का समय होता है वो शाम के चार बजे तक वहाँ पर रहे, कुछ एक जो सिलेक्टेड बूथ्स हैं वहाँ पे। उसके अलावा फोर्स डिप्लॉयमेंट सही मात्रा में की जाएगी। साथ ही साथ सिक्योरिटी का आकलन करते हुए और भी जो सिक्योरिटी मेजर्स लिए जाने होते हैं वो सभी उठाए जाएंगे।
सर, अपनी तरफ से कोई अपील मतदाता जो जो मतदान करेंगे, नए वोटर्स हैं, अपनी तरफ से कुछ अपील करना चाहेंगे 99 न्यूज़ के मंच से?
देखिए, सभी जिले वासियों से यही अपील रहेगी कि सभी लोग अपने अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए आएँ और एक जो एथिकल वोटिंग प्रैक्टिसेस होती है उसका पालन करें और अपने मताधिकार का प्रयोग करें और लोकतंत्र को सशक्त करें।